Hello dear members of BeWise the 5 AM Club, today we will discuss how to practice gratitude. और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक बुक शेयर करूंगा जिसमें 28 डेज की ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस गिवन है, जिसको फॉलो करते हुए आपकी हेल्थ इंप्रूव होगी, आप और ज़्यादा एनर्जेटिक फील करेंगे, आपका कॉन्फिडेंस और आपकी प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज होगी। इसके अलावा अगर आपको कोई फैमिली इश्यू है, कोई हेल्थ इश्यू है, फाइनेंशियल इश्यू है, पर्सनल इश्यू है, कोई रिलेशनशिप से रिलेटेड इश्यू है, उसको भी आप ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस की हेल्प से ईजिली सॉल्व कर पाएंगे। इसके साथ साथ आपके लाइफ के जो एम्स हैं, जो टारगेट हैं, उनको अचीव करने के लिए अलग से ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस गिवन है, जिसको फॉलो करते हुए ईजिली आप अपने एम्स को अचीव कर सकते हैं। अब इस बुक को आपको कैसे पढ़ना है और कैसे ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस करना है, इसके लिए बेस्ट मेथड मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। और कंप्लीट वीडियो देखने के बाद आपको ये समझ में आएगा कि आपको Effectively Gratitude प्रैक्टिस कैसे करना है। तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है और अच्छे से फॉलो करना है। तो देखो, इस वीडियो की शुरुआत हम करेंगे क्वेश्चन से, क्योंकि क्वेश्चन से आपको अच्छे से समझ में आएगा कि ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस करने का बेस्ट मेथड क्या है। तो आपके लिए फर्स्ट क्वेश्चन है कि आपने लास्ट टाइम किसी को thank you क्यों बोला था? अगर आप याद करने की कोशिश करेंगे तो आपको याद आएगा कि जब किसी ने आपको कोई गिफ्ट दिया था या इनविटेशन दिया था या आपकी कोई हेल्प की थी या आपको बर्थडे गिफ्ट दिया था, उस टाइम आपने thank you बोला था। अब सेकंड क्वेश्चन आपके लिए ये है, आपकी मदर या आपकी सिस्टर या आपके घर में कोई भी फैमिली मेम्बर या आपकी मेड जो आपके लिए खाना बनाते हैं, जिसके कारण हम जिंदा रह पाते हैं और जिसके कारण हम डेली के अपने काम कंप्लीट कर पाते हैं, तो उनको आपने लास्ट टाइम thank you कब बोला था? अब अगर आप याद करेंगे तो आपको याद आएगा कि लास्ट टाइम उन्हों-, उनको आपने thank you बोला था जब उन्होंने आपके लिए बहुत अच्छा खाना बनाया था या आपकी पसंद का खाना बनाया था। अब देखो, जो खाना उन्होंने हमारे लिए बनाया है, क्या उस खाने को हमारी बॉडी तक पहुंचाने में, हमारे जो हम प्लेट में खाना खाते हैं उस प्लेट तक पहुंचाने में क्या ओनली हमारी मम्मी का, सिस्टर का या उस फैमिली मेम्बर का या ओनली उस मेड का हाथ है? नहीं, बहुत सारे लोगों का हाथ है। तो क्या हमें ओनली जिन्होंने हमारे लिए खाना बनाया है उनको thank you बोलना चाहिए या सबको thank you बोलना चाहिए? तो आप कहेंगे सर हमें सबको thank you बोलना चाहिए। तो कौन-कौन है वो लोग? देखो, हमारे लिए जो खाना बना है, हमारे लिए चपाती बनी है, चपाती कहाँ से आई है भाई? आटे से आई है। अब आटा कैसे बना होगा? उसके लिए किसान ने अपने खेत में फसल उगाई है, उस फसल को पकाया है और पकने के बाद काट कर मंडियों तक पहुंचाया है। और यह फसल इतनी आसानी से नहीं पकी है, उसमें किसान की मेहनत लगी है, उसमें फर्टिलाइजर्स डाले गए हैं। किसी कंपनी ने फर्टिलाइज़र बनाया होगा, उस फर्टिलाइज़र को उस शॉप तक पहुंचाया होगा जहां से किसान उसको खरीद करके लाए हैं। इसके साथ साथ अब हमने जो सब्जी खाई है वो सब्जी भी एक किसान के द्वारा उगाई गई है। सब्जी में जो मसाले जो मसाले डाले जाते हैं वो भी एक किसान के द्वारा उगाए गए हैं। तो वो सब किसान जिन्होंने हमारे लिए मसाले उगाए हैं, सब्जियां उगाई हैं, या हमारे लिए जो फसल उगाई है जिसका आटा हमारे चपाती में है, तो उनको भी हमें thank you बोलना चाहिए। अब इसके साथ साथ एक पॉइंट और ये भी है कि हमारे लिए जो खाना बना है, जो हमारा लिए चपाती बनी है, आटा गूँथा गया है, उसमें पानी का यूज हुआ है, सब्जी में भी पानी का यूज हुआ है। तो इस पानी को हमारे घर तक पहुंचाने में भी बहुत सारे लोगों का योगदान है। देखो हमारे पास पानी कैसे आता है भाई, पहाड़ों में बर्फ़ गिरती है तो वहाँ से बर्फ़ पिघल करके सन की गर्मी से, सन की हीट से वो बर्फ़ पिघलती है, तो सन को भी हमें thank you बोलना चाहिए। जो सन की हीट से वो बर्फ़ पिघलती है वो नदियों में आती है, उस नदी को thank you बोलना चाहिए। उस नदी से कैनाल के थ्रू हमारे घरों में, हमारे सिटी में या गांव में वाटर सप्लाई तक पानी लाया जाता है कैनाल के द्वारा। कैनाल से फिर वाट, वो वाटर पाइप्स आती हैं, तो किसी ने कैनाल बनाया होगा, हो सकता है जिन्होंने कैनाल बनाया हो हमारे लिए, कैनाल बहुत पुरानी है, हो सकता है वो दुनिया से जा चुके हों, हमें उनको भी thank you बोलना चाहिए। इसके साथ साथ अब वो वाटर पाइप के थ्रू वाटर हमारे घरों तक जो पहुंचाया गया है, उन सभी लेबर्स को भी हमें thank you बोलना चाहिए। उन सभी ऑफिस ऑफिसर्स को भी हमें thank you बोलना चाहिए जिन्होंने कैनाल को डिज़ाइन किया है, वाटर सप्लाई से वाटर सप्लाई तक पानी पहुंचाया है, वाटर सप्लाई से हमारे घरों तक पहुंचाया है, उनको भी हमें thank you बोलना चाहिए। और उस इंसान को, उस कंपनी के हर आदमी को thank you बोलना चाहिए जिसने हमारे घरों तक पानी पहुंचने के लिए वो पाइप बनाई है। और जो फिर इसके बाद हमारा खाना बनने के बाद जो बर्तन उसमें यूज हुए हैं, बर्तन बनाने वाली कंपनी है, उसमें बहुत सारे लोगों का योगदान है, हमें उन सबको thank you बोलना चाहिए। अगर हम सही से सोचें, हम thank you किसको बोलते हैं? जो हमें हमारी हेल्प करते हैं या हमें गिफ्ट देते हैं। हमने कभी उन इंसानों को thank you बोला ही नहीं जो हमारे लिए ज़िंदा रहने में, जिन्होंने हमारे लिए इतनी मेहनत की है। तो ये है रियल ग्रेटिट्यूड। तो हमें ऐसे प्रैक्टिस करना होगा। इसके अलावा अगर मैं कहूँ, जैसे अगर आप देखेंगे, मैं अभी नर्सरी में आया हुआ हूँ, तो ये ग्रीनरी जो मैं देख रहा हूँ, इस ग्रीनरी के कारण मैं खुश हूँ और इससे, इसको देख करके ही मुझे ये वीडियो बनाने का इंस्पिरेशन मिला है और इसी से मैं इतना एनर्जेटिक फील कर रहा हूँ कि आपके लिए इस टाइम पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मुझे इस ग्रीनरी को thank you बोलना चाहिए। हर इस पेड़ पौधे को जो यहाँ पे है या घास फूस जो भी है, मैं हर चीज़ को thanks बोलता हूँ। इन पौधों को जो हमारे लिए सी ओ टू को एब्जॉर्ब करते हैं और हमारे लिए एक, हमारे लिए ऑक्सीजन सप्लाई करते हैं, जिसके कारण हम ज़िंदा रह पाते हैं, इनको भी हमें thank you बोलना चाहिए। तो आप हर उस चीज़ को जो आपकी हेल्प कर रही है, आपके ज़िंदा रहने में जो आपकी मदद करती है, हम कपड़े पहनते हैं, कपड़े बनाने वाली कंपनी है, हर वो इंसान, हर वो लिविंग और नॉन लिविंग थिंग जिसके कारण हम जिंदा हैं, जिसके कारण हम अपनी ज़रूरतें पूरा कर पाते हैं, जिसके कारण हम अपने हेल्थ इश्यूज़ को सोल्व कर पाते हैं, हर और जिस जिस टेक्नोलॉजी के कारण हम इतने एडवांस हुए हैं, मैं आपसे बातें कर पा रहा हूँ, आप मेरे को सुन रहे हैं, मैं आपको भी thank you बोलता हूँ। और जिस कंपनी ने यह मोबाइल बनाया है उस कंपनी को thank you बोलता हूँ, इस मोबाइल को बनाने में जितने लोगों का योगदान है उन सबको thank you बोलता हूँ। आपको भी हर उस इंसान को, हर उस लिविंग और नॉन लिविंग थिंग को thank you बोलना चाहिए जो आपको आपकी हेल्प कर रहे हैं, जो कहीं किसी न किसी तरह आपकी मदद कर रहे हैं। जैसे हम जाते हैं कहीं पे, बाग में जाते हैं, बगीचे में जाते हैं, वहाँ पे फ्लावर्स लगे रहते हैं, तो उनकी जो फ्रेगरेंस है वो हमें खुश करती है, हमें उन फ्लावर्स को thank you बोलना चाहिए। उस फ्लावर को को जो पालने वाला है, माली जो है वहाँ पे जो गार्डन का केयर टेकर है, उसको thank you बोलना चाहिए। वहाँ पे जो पानी देने वाले हैं उनको thank you बोलना चाहिए। तो हर इंसान को thank you बोलना चाहिए। और इसकी स्टार्टिंग कैसी होगी? इसकी स्टार्टिंग होगी मॉर्निंग में। मॉर्निंग में उठते ही, आंखें खुलते ही हमें गॉड को thanks बोलना चाहिए। हमें बोलना चाहिए thanks God for this wonderful life, thanks God for this beautiful mother nature, thanks God for this wonderful day जिसमें मैं अपने टारगेट पूरा करूंगा, मैं अपने सपने पूरे करने के लिए अपनी पूरी एनर्जी लगाऊंगा। तो वहाँ से आपकी thank you की शुरुआत होगी। फिर इसके बाद जैसे ही हम मिरर के सामने जाएंगे, मिरर के सामने जाते ही आपको अपने हार्ट पे हाथ रखना चाहिए और पूरा दिल से, अगर आप लाउडली बोल सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, और लाउडली नहीं बोल सकते तो मन ही मन बोलना है, और इतना दिल से बोलना कि ऐसा लगे कि दिल से आवाज़ आई है। Thanks God for this wonderful soul, thanks God I am true soul, ऐसा बोल सकते हो आप। इसके अलावा thanks God for this beautiful eyes, for this beautiful face, for this beautiful heart, for this healthy kidneys, healthy liver, healthy legs और हेल्दी आर्म्स, मतलब हर एक बॉडी पार्ट के लिए thanks God for this wonderful brain, मतलब thanks God for this energy, मतलब हर चीज़ के लिए हम thanks बोल सकते हैं। तो वहाँ से शुरुआत होगी। तो ऐसे आप हर चीज़ को thanks बोलेंगे और ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक फील करेंगे और आपके जो ड्रीम्स है वो ज़रूर अचीव होंगे। अब इस बुक में यही बताया गया है, जो बातें मैंने आपको बताई है कि आपको ग्रेटिट्यूड कैसे प्रैक्टिस करना है। उस बुक में एक एक बात बताई गई है। ट्वेंटी एट डेज की प्रैक्टिस है, डेली आपको एक चैप्टर पढ़ना है और कंटिन्यूसली आपके दिन भर के काम छूट जाए। मैं ये कहूँगा इवन अगर आपका खाना भी छूट जाए तो प्लीज़ आप ये ट्वेंटी एट डेज की प्रैक्टिस ज़रूर फॉलो करें। उसमें जैसा बताया गया, उसमें लिखा गया है, आज ये प्रैक्टिस, आज आप एक चैप्टर पढ़ने के बाद आप टेन ग्रेटिट्यूड पॉइंट्स लिखेंगे। जैसे I am thankful for my mother because she always makes delicious food for me. तो because reason देना है क्यों आप उनके लिए थैंकफुल हैं।
ठीक, जो भी चीज़ आपके सामने आती है जिसके लिए आप थैंकफुल है, एक रीज़न लिखना है। फिर 10 पॉइंट लिखने के बाद वन बाय वन उन पॉइंट्स को पढ़ना है। एक बार आप पढ़ेंगे, फिर आप बोलेंगे thank you, thank you, thank you. आप गॉड को thank you बोल सकते हैं, यूनिवर्स को thank you बोल सकते हैं। तो जब आप अपनी ब्लेसिंग्स काउंट करते हैं तो आप और ब्लेस्ड बनते हैं। मतलब, अ, गॉड जो है, यूनिवर्स जो है, वो आपकी और हेल्प करता है। This is called law of attraction. Gita हो, चाहे कुरान हो, चाहे बाइबल हो, चाहे गुरु ग्रंथ साहिब हो, उस हर जगह ये लिखा हुआ है अगर हम अच्छा सोचेंगे तो अच्छा होगा। This is called law of attraction. अगर हम बुरा सोचेंगे तो बुरा होगा। तो हमें अच्छा सोचना है, हमारे पास अच्छी चीज़ें कितनी हैं उसके बारे में अच्छा सोचना है, गॉड को और यूनिवर्स को thanks बोलना है। जितना ज़्यादा आप ग्रेटिट्यूड लिखेंगे, जितना ज़्यादा ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस करेंगे, उतना ज़्यादा आपकी हेल्थ में इंप्रूव होगा, आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे, आप एनर्जेटिक फील करेंगे, आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, आप दूसरे लोगों को इंस्पायर कर पाएंगे। तो प्लीज़ आप ये ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस ज़रूर करें। मैं कहूँगा आप डेली अपनी लाइफ में करें, मैं तो हमेशा करता हूँ। और एटलीस्ट आज देखो मैंने दिन में भी किया है और आपके सामने आपको एक्सप्लेन करते हुए भी मैंने इस वीडियो में ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस कर लिया है। और आप सबको मैं बोलता हूँ thank you, thank you, thank you for watching this video. और मैं फिर एक बार आपको thank you कहूँगा अगर आप इस वीडियो को अपने एक लव्ड वन के साथ, किसी अच्छे इंसान के साथ, कम से कम 3 ऐसे लोगों के साथ शेयर करें जो आपके बहुत करीब है, ज-, आप, जिनको आप जानते कि अगर आप उनके साथ शेयर करेंगे वो कंप्लीट वीडियो देखेंगे और वो आगे भी शेयर करेंगे। और जिनको आप अपनी ज़िंदगी में खुश देखना चाहते हैं, जिनको आगे बढ़ते हुए देखना चाहते हैं, उनके साथ भी आप ये वीडियो शेयर करें। और ये जो 28 डेज की प्रैक्टिस इस बुक में गिवन है वो आपको ईमानदारी से अच्छे से फॉलो करनी है। अगर आपने सही से फॉलो कर लिया, यकीन, यकीन करना आप, आपकी लाइफ टोटली चेंज हो जाएगी। मैंने ये बुक पढ़ने के बाद, मैं बुक्स नहीं पढ़ पाता था, मुझे बुक्स पढ़ने का शौक था, मैंने कंटिन्यूअसली 20 बुक्स पढ़ी है। मेरे को बुक्स पढ़ने का शौक है। फिर मेरे बुक्स की लाइन लगी, मैं चाहता मैं बुक्स पढ़ूं। मैंने ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस की इस बुक में, जैसा मैंने सोचा वैसा ही हुआ, आपके साथ भी होगा। बस दिल से ईमानदारी से करना, 28 डेज तक इसको ईमानदारी से फॉलो करना। और मैं फिर कहूँगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आए अपने 3 फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। और मैं उसके लिए आपको बोलता हूँ thank you, thank you, thank you. और, और, अ, हेल्प के लिए आप BeWise the 5 AM Club Telegram Group को भी ज़रूर ज्वाइन करें। और इसके साथ साथ आ, उसमें आपका कोई और डाउट है वो भी आप मेरे से पूछ सकते हैं। वहाँ पे बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, अराउंड 6000 प्लस लोग वहाँ पे जुड़े हुए हैं। आप भी उन लोगों से इंस्पायर हो सकते हैं, दूसरे लोगों को इंस्पायर कर सकते हैं, दूसरे लोगों को जोड़ सकते हैं। Thanks, God bless you.